Hello everyone, welcome back to my channel. दोस्तों, आज मैं आप सबके साथ एक बहुत ही हेल्दी बट टेस्टी पकौड़े की रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ। आप सबने ड्रमस्टिक का नाम तो सुना ही होगा। हिंदी में जिसे बोलते हैं सहजन या सजनी की फली और बंगाली में इसे बोलते हैं सजना। तो आज मैं Drumstick Flower पकौड़े की रेसिपी आप सबको दिखाऊंगी। तो चलिए हम इसके इंग्रेडिएंट्स देख लेते हैं। हमें चाहिए 1 से 1.5 कप Drumstick Flower, जो मार्केट में आसानी से मिल जाते हैं। दोस्तों, सहजन की फली, इसके फूल और इसके पत्ते सेहत के लिए, स्पेशली डायबिटीज़ कम करने के लिए बहुत ही हेल्पफुल होते हैं। और चाहिए 1 कप बेसन, 2 से 2.5 टेबलस्पून चावल का आटा यानी कि चालेर गुड़ो, नमक अपने स्वाद अनुसार, हाफ टी स्पून हल्दी, half teaspoon Kashmiri red chilli powder और हाफ टी स्पून काली मिर्च पाउडर। और फ्राइंग के लिए हमें चाहिए हाफ कप से थोड़ा सा ज़्यादा रिफाइन ऑयल। तो सबसे पहले हम बेसन के बैटर को तैयार करेंगे और इसके लिए हम एक बॉल ले लेंगे और उसमें 1 कप बेसन को डालेंगे। और इसके बाद हम इसमें डालेंगे हाफ टी स्पून हल्दी, अपने स्वाद अनुसार नमक, half teaspoon Kashmiri red chilli powder और हाफ टी स्पून से थोड़ा सा कम काली मिर्च पाउडर। इसके बाद हम डालेंगे 2 टेबलस्पून चावल का आटा। चावल का आटा डालने से पकोड़े क्रिस्पी बनते हैं। अब इन सारी चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब हम इसमें थोड़ा थोड़ा करके पानी ऐड करेंगे और इसको मिक्स करते रहेंगे। बैटर में बहुत ज़्यादा पानी ऐड ना हो और कोई लम्स ना बने, इसलिए हम थोड़ा थोड़ा करके पानी ऐड करेंगे और इसको मिक्स करते रहेंगे। विदाउट एनी लम्स पकौड़े का बैटर अच्छे से बन चुका है। तो अब हम इसको 5 से 6 मिनट के लिए अलग से रख देंगे।
5 से 6 मिनट बाद हम एक कढ़ाई ले लेंगे और उसमें हाफ कप से थोड़ा सा ज़्यादा रिफाइन ऑयल डालेंगे और तेल को अच्छे से गर्म कर लेंगे। तेल के गर्म होने तक हम बैटर में ड्रमस्टिक फ्लावर को मिक्स कर लेते हैं। फ्लावर को हम सॉफ्टली बैटर के साथ मिक्स कर लेंगे। ये अच्छे से मिक्स हो चुका है और इधर तेल भी गर्म हो चुका है। तो अब हम अपने पसंद से स्मॉल या मीडियम साइज़ के पकोड़े तेल में डालेंगे। पकौड़ों को अगर आप लो या फिर मीडियम फ्लेम में फ्राई करोगे तो ये बाहर से भी अच्छे से फ्राई होगा और अंदर से भी अच्छे से कुक हो जाएगा। पकौड़ों को हम गोल्डन कलर आने तक मीडियम फ्लेम में फ्राई करते रहेंगे। ये परफेक्टली फ्राई हो चुका है, तो अब हम इसको तेल से निकाल लेते हैं। सेम प्रोसेस में हम बाकी पकौड़ों को भी तल लेंगे। दोस्तों, तैयार हो चुका है ड्रमस्टिक फ्लावर के हेल्दी एंड टेस्टी गर्मा गर्म पकौड़े। तो I hope दोस्तों कि आप सबको ये रेसिपी पसंद आई है और अगर पसंद आई है तो इस वीडियो को एक लाइक ज़रूर कीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ जितना हो सके इस वीडियो को शेयर कीजिएगा और हाँ, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Thank you.